आज जो हमारे गेस्ट है यहां पर बैक्स्टेज पर उनकी जो एनरजी है वो नेक्स्ट लेवल है वो इंडिया के सबसे पॉपुलर मोटिवेशनल स्पीकर्स में से एक हैं प्लीज गेव एन अनरजेटी के वहां वेलकम तो वन अल्ली सोनु शर्मा सबसे पहले तो गुस्ता है इन पर बहुत जाएदा क्या गुस्ताकी होगी सर एको ऐसा होता है कि आपके जो आडियंस है ना वो आपको बार बर प्रेश्राइज कर रहे है आप अब वहां गहें आप युक नहीं जा रहे हैं अख्य बद्मश्य नहीं जाते हैं तो नाक में दम कर दिया लोगोंने आप की वजा से आना ही पड़ा इतने मेंसेज अब तो तीन दिन चे दम की वाले भी आरे हैं जाओगे कि नहीं जाओगे इस बहाने मिलना तो हो गया ना सर इस बहाने मिलना हो गया और मैं जानता हूं कि दो डाई महीने से में प्रोसेस में थे कि आप इसे मुलागात होगा लेकिन अच्छा लगा है बच्छों की अनर्जी देखकर आप से मिलकर वाकिन अब बताईए कौन है जो इनसे कुछ कुछ पूछन चाहते हैं मेरा कुशन यह है कि जब आपका लाइफ का एक स्ट्रॉलिंग फेस था तो उस ताइम पर आपको गिव आप करने का फिलिंग आया होगा तो उस फिलिंग को हमें किसे में टैकल करना है या फिर आपने कैसे टैकल किया देखो जब आपका वाय बहुत क्ल आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिली है वाय बहुत इंपॉर्टन है मतला कर आपका वाय क्लियर है ना तो कोई भी आपस्टेकल गिराने के बाद आप गिरने के बाद नीचे गिरने के बाद आप अपने आप खड़े हो जाते हैं तो वाय स्ट्रॉंग होना चीए और कि लोग उठी नहीं खड़े होते हैं जिनका वाय स्ट्रॉंग है मैं एक्जामपल दे के समझाता हूं आपको फॉर्ण एक्जामपल मैं आपको वोडन स्ट्रोग दूँ दो फूट जिसका विट हो और तीस फिट जिसका लेंध हो और आपको बोलू मैं यहां से वहां आप आपको ट्रेवल करना है उसकी उपर चलके और मैं आपको 10,000 रुपे दूँगा तो आप चलेंगे बहुत आराम से आप सावाल को ट्विस्ट करते हैं अब उसी फट्टे को मैं 100 माले की दो बिल्डिंग के बीच में लगा दूँ आप चलेंगे लेकिन मैं अगर आपको आपको कभी रोक नहीं सकती है लेकिन जब वाए क्लियर नहीं होता तो छोटी सी छोटी आपस्टे कल भी आपको वापिस ले जाते हैं जहां से आपने जरने स्टार्ट किया हो वाए इंपोर्टन आप सबसे मेरा कॉशन है आप कैसे बनना चाहते हो जैसे एक होता है कि जरा के अंदर हो सकता है जिसने बहुत सारी छोटी छोटी प्रॉब्लम को फेस किया है वो ही तो बोल सकता है ना आने दो इस बात को अच्छे से समझ लो कि स्ट्रॉंग बंते कैसे हैं स्ट्रॉंग बंते हैं प्रॉब्लम से फेलियर से स्ट्रगल से सक्सेस से नहीं सक्सेस से त तो आप जितना अभी इस एज में फेलियर्स को देख लोगे, डरोगे नहीं, उतना ही आने वाले दस साल बाद स्टॉंग होगे। आप देखेंगे कि जो सडक किनारे बहुत सारे लोग रह रहे होते हैं, तमभु लगाके उस समान बेशने हैं टाइज वहां देखना उनके बच्चों का इम्म्यून सिस्टम बहुत शांदार होता है, वो सर्दी में जनवरी की सर्दी के अंदर वो नंगा ही खेल रहा होगा स और हमारा पेंपर्ड बच्चा ब्लैंकेड के अंदर उसको जुखाँ हो जाता है, जरा सा हवा लग जाया ठीड़ तो जो ठोक रहे हैं वो आपको इम्म्यून सिस्टम बहुत अच्छा बना देखें सफलता सही कह रहे हैं संदीब जी कि दिमाग खराब करती है, तो यह जो लोग रहते हैं जिमको लगता है कि यार एक खुद्र टेस्ट ले रही है हमारा, वो तो खुद ही बोलता है अगर दो-चार साल कुछ ना हो ना उपर देखें बोलता है कुछ कर नहीं रहे क्या, मुझसे बरोसा उट गया है क्या, हाँ, सभी बात है, बेजो कुछ चैलेंज आपको इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा करते हैं और मेरे हिसाब से 14 और 20 साल का जो एज है इसमें खुब पिटाई होनी चाहिए, खुब रगड़ा पटी होनी चाहिए, ताकि उसका इम्यूनिटी एक बार अच्छी हो जाए, बाकि उसका जो 70 साल का जंदगी है वो लोह हो जाते हैं, आपको खुद पर भरोसा रखना बहुत जरूरी है, दुनिया तो नहीं करेंगी इताय है, दुनिया तो चड़े में बम लगाएगी आपके, हाँ तकलीफ यह नहीं है कि रिमोट भी अपने हाथ में रखेगी, जब बन करेंगी है, दुनिया आपके भरोसा नह कि गिर जाया रखेगी, वापीस खड़ा हो जाता है, बमार को अपने नजर में घर जाया ना फिरादमी खड़ा नहीं है, आँए हां है जो आप अपने वीडियो में बार-बार साला साला बोलते हो, तो आपका सालय एक्चों में है या नहीं है? नहीं बिल्कुल है आश्पुष्ट है किते हैं न सारी खुदाई एक तरफ एक तरिम में उसको याद करता हूं लोग कुछ और सुछे आज कल का जो दौर है ना जो कई बार लोग बोलते हैं आप साला मत बोला करिये लेकिन साला बोलने से जो वदन बढ़ता ना बात में वो कुछ और शब्द उसको भरपाई नहीं कर पाता है और उसको भरपाई नहीं कर पाता है और कभी-कभी जैसा लोग में बोलते हैं मत युश करो यह वो आदमी है जो नेटफिक्स देख रहा है और नजाने क्या क्या तेख रहा है और क्या क्या सुन रहा है लेकिन उसको मेरी सपहिता है थोड़ा सा हर आता ना कि इस देश में हर आदमी से हो सकता है कि हम एस एवरीबड़ी लाइक्स यू यू ये वाश्ओ परोब्लम दुनिया में सबाब को पसंद करते हैं तो आपने कोई समझाता ही किया है जीवन के वाइज तो मैं जान मुझ के बोलता हूँ क्योंकि उसका जो वजान है ना यार मैं और बोलना चाहता हूँ और भी कुछ लेकि रोग लेते हो सब्कूशन करना चाहता हूँ कि जैसे लाइफ में सब कुछ के लिए होती है नोलेज सबके बास है ans करता है एक र्षप सीरांटिंग उसको डिए मैंटर करता है करना कि फिरुबिक रूपता है सव्कूष करता है जियान और क्लेर कर दो है। बहुआन कृष्ण पॉंडवों के तरब से गए पांच गाउं मांगें लेकर गये कि पांच गाउं आप पांडवों को देतों बड़ाई नहीं करेंगे। पूरी मावार के नहीं कि दिक्कत नहीं है। तो दृयोदन नहीं बॉला कि सुый के नौक बराबर भी जमीन नहीं दोगा ने से बहुँते है यह धर्मशार है jestin बोला मैं जानता हूँ वह धर्मशार्व बुलत करता क्यों है और पता नहीं सी जो मुश्यक्तने क्रवाटें अशा होता ही नही है कि गलतं मुझे तो पता ही नहीं था चूरी करना पाप है नहीं तो मैं करता ही नहीं है पता होता है पता नहीं ऐसी कौन सी शक्ति है जो मुझसे गलत कराने कोई मजबूर करती है और मैं करता जा रहता है ना जो कुता उससे परफेक्ट एक्जामपल नहीं है कुता अगर रोटी चुर कि भागे तो तीन गली दूर जाएगा चौरी से खाएगा कि कोई देख सुनी रहा चुरा के लाया है और अगर को मालिक उसको अगर परोस्ता है ध्यान से देखना वह पहले पूंच उठाएगा दो हाथ उपर के करेगा थैंक्स बोलेगा शुकर यादा करेगा और जहां परो होता है और क्या गला करता है फिर भी लोग करते हैं ऐसा हो नहीं सकता सिग्रल स्मोकिंग इस इंजॉरियस टो है अवरीबडी नोज ना अब चालिस साल तक जाला चैन स्मोकिंग कर रहा है और उसके फेपड़े खराब हो गये डॉक्तर ने बोला भई तेरी वरेंटी खतम ह आपको सब पता है सुपह सेर करने से सहत अच्छी रहती हर किसी को पता होता है गरीब भी कर सकता है अमीर भी कर सकता है चपल है तो भी कर सकता है ना एकी कजूता वाला भी कर सकता है लेकिन फिर भी नहीं करता ना पता होने से क्या होता है कुछ नहीं होता है एक्जिशन इ क्योंकि बाइलोजीकली आपकी जो ब्रेन है। वो मांगेगी उसीज़ को. अब सिर्फ साइकलोजीकली आप लिए प्रेवने ही कर रहे हैं से क्लिए और जैसे भूक लगती है प्यास लगती है. वैसे पर आदत पढ़ गई टाइम खराब करने की उसके बाद बहुत मुश्किल हो जाएगा उसको छोड़ लेकिन अगर शुरुआत हो रही है टाइम खराब करने की रोक लिया वहीं रोक लिया पहली सिग्रेट पे आप रुप गए तो बंच आओगे मैं आपको संधीची को एड करता हूं यह बिल्कुल फैंटास्टिक बात बोली रहा है बहुत जबर्दस बात बोली एक गुरु और एक चला कहीं से ट्रवल कर रहे तो जंगल ट्राइब जगा थी तो गुरु ने बोला इसको उखाड़ दो क्या उखाड़ दो वो छोटा सा लगा था इतना सा उंगली की तरह बाहरा है तो बच्चे ने बोला कौन सी बात है खट से खाड़ दिया थोड़ा सा और आगे गए तो दो डाई फूट का छोटा सा पेड़ था गुरु ने बोला इसको उखाड़ दे थोड़ा सा जोड़ लगाया वह उखाड़ दिया फिर एक बर जड़ें गहरी हो जाए तो उसको ख़ड़ना बहुत मुश्किल होता है मेरे स्वेशन यह है कि जजिक हम पढ़ते हैं मैं आज कर दिया है कि हम एक सिम्म मारा फोकस है कि हम पढ़ेंगे और यह चीज मारे जॉब करेंगे लेकिन यह होते कि जब वो नहीं होता है हमारे से तो आम मतलब हमें कुछ बढ़ा सोचना चाहिए कि हाँ अब इससे भी जब आएं वो उसकरें देखो यह जो सोच है ना कि मुझे पढ़ना है और फिर मुझे जॉब चाहिए यह सोची गलत है अगर मुझसे पूचो को मेरे स्टैंपॉट से सोच पता है क्या होनी चाहिए इतना तगड़ा इंस्ट्रुमेंट हमको मिला हुआ है यह जो इंस्रु को यूज करो कुछ क्रियेट करने के लिए माइंडसेट को चेंज करो अभी क्या एज है 20 साल 22 साल अभी सोचो कि मैं अपनी पूरी लाइफ को क्रियेट करने वाली हूँ 20 साल 30 साल 40 साल 50 साल अभी पूरी लाइफ पढ़ी है उसको कैसे क्रियेट करना चाहते हुआ कैसी नॉलिज की कहां कमी है और अपने दिमाग को खोलो सिर्फ यह लाइफ नहीं है कि मैंने यहां से पढ़ाई करी उसके बाद में मुझे जॉब लग गई तो मैं सक्सेस हूँ जॉब नहीं लगी तो मैं फेलियर हूँ अरे नहीं वो समय गया आज अल्लिमिटेड ऑप्शन्स है फिर भी अगर हम ऐसी बात करते हैं तो इसका मतलब क्या है कि अभी हमारा दिमाग खुला नहीं है दिमाग बंध है मैंड इस लाइक पैराचूट इट कांट वर्क अलेट इस ओपन तो दिमाग को खोलो देखो दुनिया में क्या-क्या हो रहा है जोब इस नहीं तो दुनिया तयार है आपको पैसा देने के लिए आप इसको ऐसे देखो आपको बुश्यता हो आपकी लाइफ में मानो कोई बड़ी प्राप्लम हो और वो किसी पर्टिकूलर प्रोड़क्स या सर्विस से सॉल्व जाता है आप पैसे दोगे या नहीं इसी को तो बिजनस पोलते हैं मेरा एक वीडियो है अगर टाइम मिले तो देखना इस दुनिया में जंगल का शेर बनना सरकस का नहीं चेर तो सरकस में भी रहता है ना अब वो जो चाबुक वाला ना उसको नचाता है आग में से भी कुद्रे को बोलता है तो बिचारा नहीं तो शाम का अपना सूर्यास नहीं देख सकता है डेली भागना है डेली दोड़ है डेली लड़ाई है डेली जंग है उसकी लेकिन सरकत के साथ को जंग है ऐसी नहीं उसको दूप की तकलीफ है दूप उसको पढ़ेगी नहीं बारिश उस पर आएगी नहीं सेफ सिक्य जोर है, मस्त रह रहा है, उसकी टेक्टर हो रही है, लेकिन साला कोई जिंदगी है, बच्चे भी पूच पे हात लगा के चल जाते हैं जब पूच बाहर गुमरी होती है, अब यहीं पिंजरा हटा दो, बच्चे को बहुत हात लगाई हो, तो जिंदगी में बनना तो जंगल क खाना मिलेगा नहीं मिलेगा लेकिन शान से जिएंगे, सो साल की नालाइक जंदिगी से तीस साल की साले शानदार जिंदगी जादा इच्छी है Thank you so much, thank you मैं सच बटाओ, मेरा दिल से मैं खुद को बहुत मौटिवेट फील करें, मतलब कुछ ऐसे हैं, मसले मसायल कुछ टिफिकल डिस चल रही थी लाइफ में, कुछ प्रॉब्लम्स आ गही थी आपको यह मैं सब्रेक्शन का वीडियो का ऐसा लगा अपने थॉट को नीचे वीडियो के कॉमेंट में जरूर बताइएगा, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नाया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्ट वीडियो लेशे, जरूर के बीजिए।